लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें से अल्ट्रा चनल्ट अल्ट्रा चनल्ट याँ। कर दो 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 कर कि दोज सॹाराब करी जो tद के चारी कि विलागी ऐसलन के कि आलादी! बfound फ्वाई डों मैं झालनकके कि हूशें को काम झालनके कि लिंग जी देठीा जा प्ट्भा जानके कि दूए जदे मैं जालनके कि वलाते कि झाल distributed छीले सबवल sizin याँ भु palm होआने सुना तुने अगर तुने मेरा कहना नहीं माना तो आज के बाद यह आवाज तु कभी नहीं सुनेगा नहीं नहीं ऐसा मत करो मैं तुम्हारी हर मांग पूरी करूँगा तो फिर आप से ठीक एक घंटे के बाद एक करोड रुपया लेकर नारिमन पॉइंट के टेड एंड पर आ जाओ क्या तुम मेरे बच्चे को भी वहां लेकर आओगे सवाल नहीं सवाल नहीं पैसा मिलते ही तुम्हारा बच्चा तुम्हारे पास पहुंचा दिया जाएगा हाँ, अगर चाला की करने की कोशिश की न तो जानते हो क्या होगा मुझे छोटे-छोटे बच्चों के छोटे-छोटे टुकडे करने में बहुत मज़ा हता है नहीं, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे मैं पैसा लेकर आरो, मैं पैसा क्या माग रहा था वो, उसे हमारी सारी जायता दे तो लेकिन मेरे मुन्ने को ले आओ, मेरे मुन्ने को ले आओ घबराऊ मत, मैं पैसा लेकर जा रहो, मैं मुन्ने को लेकर ही आऊँगा तुम लोग, नारीमन पॉइंट के डेड एंड पर पहुंचो वहाँ पर मखीजा से एक करोड रुपया वसूल करेना हाँ सुनो सुनो सबूत छोड़ने की मुझे आदत नहीं पैसा मिलते ही मखीजा को खर्म कर देंगे जावाश, चलो, चलो सर, वो कॉल ट्रेस हो गई है किडना पर कमपाला हिल के आखे में कई मौजूद है तुम चारो तरफ से घिर चुके हो अपने आपको और बच्चे को कानूं के हवाले कर दो बरना मजबूरन हमें गोली चलानी पड़ेगी अफजर, अरे फारी चुरू करो कि आपको अरे अरे वजे चुरू एंपको घновते नाख़ेगी वांपको कि आचे की, होग बढ़ेगी आपक сразу बहुरे गालmansिवा हम्सक क्राफ़जू उम ड्सक क्राफ़ परक्राफ़ यशर, भूप श्यजू हा घज हे पाह पाह हाई लच झाई आप अओ आप राऊ आप बाँ आप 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 बाँ हाँ रा आप दए आप आप all आप आ आप हाँ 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 Your Honor मुल्सिम राजी फटनागर एक बदनाम की ड्नैपर है जिस पर देश के कई राजियों में बच्चे अभारन करने का मुकद्मा चल रहा है ये मुल्सिम इतना शातिर और चालाख है कि अपने पीछे गुनाओं का कोई भी सुबूत नहीं छोड़ता I object Your Honor Mr. Public Prosecutor एक मनगारन कहाने सुनाकर अधात को गुम्राख करने के कोशिश कर रहे है मेरे मुक्ल एक नहायती इमानदार और इजददार शहरी है अगर ये इजददार और इमानदार है तो डिफेंस काउंसल की नजर में चोर, डाकू, खुनी सब देउता और महात्मा कहलाएंगा Your Honor चाप तक कोई जर्म थाबित नहीं हो जाता मेरे मुक्ल को मुझनिम कहने का किसी को नहीं है आज तक कोई भी केस, कोई भी मुक्दमा इन पे थाबित नहीं हो पाया है सो इसलिया से ये बेगुना हुए हाँ, इनका सिर्फ एक जुर्म है उस दिन मौका ये वारदात पे ये कंपाला हिल्स के लाके में मौजूद थे उस लाके में तो और भी लोग रहते है अपने मादले के कालिक मेरे मौकिल के मुबे पाता जाती है उसके पास आईसन कोई सबूत नहीं हाओ आईसन कोई सबूत नहीं हाओ जो इस थाबित कर सकता है कि हमरा मौकिल उस लोगना का अभरन किया है अग्वा किया हुगा किडिनेप किया अजिसन को दब होता है यहाओ, समझे के रही हैं आप I'm sorry sir I'm extremely sorry मेरी अदालत से यह कुजारिश है यह दर्खास है कि मेरे मौकिल को बेगुना थाबित करते हुए पाईजद बरिक कर दिया जाए मेलॉर्ड, कॉर्टेश से जो भी सुबत मिले है उनकी जाच परदाल हो रही है और जब तक अदालत को पूरी रिपोर्ट नहीं मिल जाती मैं अदालत से दर्खास करूँगा कि इस खतरनाक मुझरिम को चुडिशनल का स्टडी में रखा जाए Mr. Public Prosecutor आप मेरे मना करने के बावजूद मेरे मौकिल को बार बार मुझरिम कह के पुकार रहे है आप जानते हैं ये एक दिल के मरीज है He's a heart patient, you know Mr. Raju, are you okay? Your Honor My client is a heart patient He's been suffering from acute case of angina इनके चेरे का पसीना देखिए इनके चेरे सबती उसां से देखिए देखिए My Lord, अगर मेरे क्लाइन को कुछ हो गया तो उसका जिम्यदार ये खानून होगा ये अदारत होगी और आप होगे My Lord, आप इसलिए मेरे आप से दर्ख्वास्त है कि मेरे क्लाइन को अपने खर्चे पर किसी अच्छे से हास्पिटल में इलाज कराना की इजाज़त दी जाए ये है इनकी मेडिकल रिपोर्ट कहते हैं कि कानून अंधा होता है लेकिन इस अदालत का जज अंधा नहीं उसकी आँखे हैं वो देख सकता है सही और गलत की पहचान भी कर सकता है जब तक पुलीस की तेखिकात पूरी नहीं हो जाती अदालत राजू भटनागर को जूडिशल कस्टडी में रखने का हुक्म देती है मेरा नाम बद्री नराइन डागा यूँ ही नहीं है मैंने सिर्फ जीतना सीखा है सिर्फ जीतना अज तक कोई केस नहीं हा रहा और नाहीं तुम पे कोई केस साबित होने दिया है और इस केस से भी मैं तुम्हें बहुत सफाई से पचाले जाओगा दो चार पेशी दो चार सुनवाई मामना फिरिश लेकिन ये जज थोड़ा तेड़ा लगता है उसकी फिक्र तुम मत करो डागा ने अच्छे अच्छे तेड़ों को सीधा कर दिया है फिर ये जज चीज क्या है मुना दार्लिंग, क्यूटीपाई, स्वीट हार्ट, ताइम तु गेट अप I see मुना दार्लिंग, देखो कौन आया है तुम्हे जगाने के लिए मुना दार्लिंग, बाहर तो आप एक बड़ी शेर नी बनी फिरती है और यहाँ एक छोटे से मामूली कौक्रोच से डर गई कौक्रोच, शेर से कहीं ज्यादा खतरनाख होता है डादी चलिए, कम से कम कोई तो ऐसी खतरनाफ चीज है जिससे हमारी बेटी डरती है वर्न आपके दर से तो हमारे सारे नौकर भीगी बिल्ली बने हुए हैं क्यों नहीं, आफ्टर आल मैं एक जज की बेटी हूँ यूनो डाड़ी, इन सब को कंट्रोल में रखना पड़ता है कंट्रोल में तो रखना पड़ता है, मगर फिलहार आप कंट्रोल में आ जाईए क्यूंकि आपके कॉलिज के जाने का वक्त हूँ गया आँ शाहिए 61 62 62 उपस्थित हूँ श्रीमान धन्यवाज बालकूं और बालिकाओं प्रेम इस संसार की पढ़म शक्ती है अजन्ता और अलोरा की गुफाओं से लेकर जमना किनारे निर्मित ताजमहल प्रेम के रंगों की विभिन्य व्याख्या करते हैं इसी तरह की एक अदभूत प्रेम कता है चकुंतला और दुशियंत की इस कथकी एक खास विशेष्टा जाए मदुबाला मदुबाला सुकारवान तो हुँ समझ पना रेंचका affected इगर अभीआभी डंडेंड Χालो किया है उडार उडार कह बातने करने का क्या बाबाजी हमेशा पैसे की बात करते रहते हो हम तो तुम्हें एक बहुती इंपोर्टेंट खबर सुनाने आये थे कौनसा इंपोर्टेंट खबर है हाँ बाबा जी आपने आज का फिल्म जगत पढ़ा है फिल्म जगत बाबा जी उसमें लिखा है कि स्वर्गिय मदुबाला जी की आत्मा मादुरी दिख्षित के अंदर आ गई है बाबा जी तभी तो वो इतनी अच्छी आक्टिंग करने लगी है मदुबाला के नाखुन के बराबर वो छोकरी आक्टिंग कर लेगा तो अख़्ा दुनिया के नर उसका नाम हो जाएगा लेकिन बाबा जी कहां मादुरी दिख्षित और कहां मदुबाला बाबा जी अगर मदुबाला जिन्दा होती तो आप क्या करते है दिख दिख रहा, मेरे को उसका याद तिला करूँ, तकलिफ मत देया, मधुबला जिन्दा होती नहीं, तो उसके पार्क के एंडर में जान देकर सहीडों में अपना नाम लिखवा लेता है लेडी ग्रा, उसके आट के एंडर, दो समयों से खाओ, थोड़ा तोड़ा करके अरे, अरे क्या कटा है, ये लोग मेरे को इमोशनली ब्लेकमेल करके गफा गफ कोल्डिंग पीता है हाँ तो गल्ड, आज की नाश्टे का इंतिजम तो महदू भाला ने कर दिया, अभी आगे के लिए चलो, अपना अपना पाकेट खर्च निकालो ये लो, मैं बाबाची से जाकर और खाना ले आती हूं अभी पागाड, ये मोटी इतना खाती है फिर भी इसका पेट नहीं भरता आइनो, स्टूपड केंकी ओनिका, तुझे पता है, सल्मा के अभू बहुत बड़े हकीम है, इसने उसको कोई चूरन लाके दिया है कह रही थी, उसको खाने से लोहा भी हजम हो जाता है मेरे अभू जान तो ऐसी ऐसी अभूखी दवाईया बनाते हैं कि बस बस सल्मा, बस बस अपने अभू की पबलिसिटी बंद कर बाबा जी मैं तुझे नहीं छोड़ोंगी तुद देख लेना मर गया अरे सालह इतना टिंगू होके इसके साथ काई कुपंगा ले लिया प्रश्चा, मिलू, क्या हुआ, क्या हुआ ये क्या है इस कभूतर ने मेरे सारे खाने का सत्य राश्कर लिया देखे जी, मेरे नाम कभूतर नहीं है मुझे धप्ता माना और मेरे वक्षिस ते लप हचल लगाने की कोशिश कि देखिए. यहाँ मेरा कॉल को सुने यह जी मैं तो सिधे-शिदे जा रहा था बीट में आकर यह टक्रा गई ऎतो नुक्सान करते हूँ यह बहश करते हो देखक कि जी, ये इतो सर्य सबछ बेंसा पया जी एक नहीतो लगे को छॉट करफेती बाप लोग शर्म नहीं आती जी एयय शर्म नहीं आती है जी एक तो चोरी उपास से सीना चोरी चड़ इसके तलाशी लो देखके जी मेरी बात तो सुझें जी मैंने कोई गलती नहीं की, मेरे बात तो सुनी, मेरे बात तो सुनी, मिरे पैसे इसके पास 140 ही रुपे हैं और हमारा खाना 1.500 रुपे का था ठीक है, इस पर फॉर्मूला 99 इस्तमाल किया जाए देखे जी, ये 99 फॉर्मूला क्या होता है जी अब भी बत आते हैं, जा चलो पापा चल जाएगा, जा अंदर आपनो के भाईब अपन लेगे जी आपनो क्या कर आते हैं जी टॉइलेट के अनल लेके गा, सत्यानेस, मरी जैसे पहलो ये कपोतर, 500 रुपे दे जाना और कपड़े ले जाना अच्छ अच्छ देड़ शोर पर लेकर आऊंगा जी आच्छ फगलडी की लड़कियों के इतनी हिम्मत हो गई कि हमारे साइंस फगलडी की लड़के के साथ ऐसे बेहव करें ये तो सरा सर जाती है मिलकु ठीक के रहा है आजय तुम अगर इनका जवाब नहीं दिया गया तो इनकी दादगरी ऐसे बढ़ती जाएगी मजा तो चकाना ही पड़ेगा लेकिन यारो ये तो पता उसके आगे करना क्या चाहिए ठीक है यार विकास को आने दो इन लड़कियों की इत का जाब थाम पत्थर से थे ये लड़की बड़ी सर फेरे ये लड़की बड़ी सर फेरे रहना यारो समल के ये लड़की बड़ी सर फेरे रहना यारो समल के ये लड़की बड़ी सर फेरे रहना यारो समल के है चलती हुई फुल जड़ी सबको जलाएगी देखो देखो पूरे मबादी है होटो पे होटो पे इसके कादी है दिल की ये दिल की थोड़ी सी कादी है मोनिका ये लड़की बड़ी सर फेरे रहना यारो समल के है चलती हुई फुल जड़ी सबको जलाएगी ये देखो देखो पूरे मबादी है होटो पे होटो पे इसके कादी है दिल की थोड़ी सी कादी है मोनिका यो स्टुपड मुझे से अगर तकराओगे मुझे से अगर तकराओगे तु तोगे बिखर जाओगे तितली नहीं बिजिली उमें छोना नहीं मर जाओगे तु जो है चंचल खटा हम भी तो है तुफा देखो, देखो पूरी मवाली है होटो पे होटो पे इसके काली है दिल की थोड़ी सी काली है मोनिका आई, ख्रेजी? हाँ मैं प्रेट दिल काल व कर तु तु př illness कर दो प्रोचा प्रोट कर दो च vielleicht तेखे नयन शोला बदन फड़के हुई ये जवानी तुझे को सबक सिखलाएंगे तू बनते हैं बड़ी सयानी तू है कदी अदिखिली हम है आशिक जवा देखो देखो पूरी मवाली है होटो पे होटो पे इसके कादी है दिल की ये दिल की थोड़ी से कादी है मोनिका ये लड़की बड़ी सरफिरी रहना यारो समबलके ये लड़की बड़ी सरफिरी रहना यारो समबलके है जलती होई फुल जड़ी सब को जलाने किये देखो देखो पूरी मवादी है होटो पे होटो पे इसके काली है दिल की ये दिल की थोड़ी से काली है होटो पे होटो पे इसके काली है ला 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 तुपड, हसता है यह अभी हसतू, अभी बताते हूं तुझे उल्लू के पठे, यह ले यू लंगूर, लोफर, यू स्टुपड, यू, हाँ डाडी, यू, येस, मी, अगर आपका कुछ साभी तक ठंडा नहीं हुआ, तो इस घर में बहुत सारी प्रेटे हैं तो फोलने के लिए, आप कहें तो पेश करूँ आओ डाडी, आखिर बात क्या है, हमें भी तो बताईए, इस घर को कोड़ेदान आप क्यू बना रही है, मैं नहीं बताऊंगी, ये में परस्नल मैटर है, अच्छा अच्छा, मतलब ये के आज कॉलेज में एक बहुत बड़ी फाइट हुई है, मैं क्यू बताऊं, आप अपन अपने के नहीं, दिखाने के है, ये नकली है, असली नहीं, अब बताऊं क्या हुआ, ओ डाडी, मैं क्या करूँ, गुस्वा मेरे साथ साथ कॉले से घर तक चलाया तो इसमें मेरा क्या गुजूर, ये तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आपके गुस्वे को ठंडा करना हम नहीं, डाडी, ये गुसा यू ठंडा नहीं होगा, ये तो तब ही ठंडा होगा, जब उसकी भी वही हालत होगी, जो उसने मेरी की थी अरे सुनो, सुनो, विकास को आज फैकल्टी के लड़कों लोगेर लिया है最ला है सुनने बनता है साले, तुमारी फैकल्टी की लड़कों बे मेरे दोस्के कपड़े उतार दिये, और अब तो मारा मारी पर उतराय मैं तुम सब की खाल उखेड़़दूगा झाल वाल का फिच्टोरो अप्रेश करेंका भूए भूए अव्रूरो अप्रेश। का अपडità अप्रेश। अप्रेश और इडाई पेड़ा अप्रेश अॉग्रोब। आई सेट स्टब इट यह बल अफसोस की बात है कि तुम लोग ने पढ़ने लिखने के बजाए मारपीट और डादा गिरी करना शुरू कर दी है खेल जो हो गया सो हो गया अब सब कुछ भूल जाओ और एक डूसरे के गले लग जाओ चलो प्रिंसिबल ने तुम्हें माफ कर दिया तो क्या हुआ यह मत समझना कि मैंने भी तुम्हें माफ कर दिया यह कहानी तुमने शुरू की थी लेकिन इसे खत्म मैं करूगी यू अंदर्स्टेंड हाँ तो सल्मा क्या रिपोर्ट है इस फाइल में विकास की पूरी जन्मकुंडली बंध है इसे बावाजे बुलंद पड़ा जाए येस यो ओनर विकास वर्मा वल्द अविनाश वर्मा इसका विनाश तो मैं करूँगी फर्स्ट यह में पूरी उनिवर्स्टी में फर्स्ट गूड सेकंड यह में एट्टी परसंट टॉप मार्क्स वेरी गूड म्यूजिक और स्पोर्ट का शॉकिन भी है नाइस पिछले दो सालों से पॉम्बेपूना रेस में चैंपियोंशिप भी मेर रही है फोल्ड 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 पॉम्बे पूना मोटर साइकल रेस यह तो दो दिन बाद ही होने वाली है हाँ यस मेलॉड मिस्टर विकास वर्मा की चुर्म का फैसला हमारी आदालत पॉम्बे पॉना रेस में करेगी पॉम्बे यह जए पॉम्बे पॉर्म पॉर्म झाल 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 हम देखा मुझसे टकराने का अंजाम क्या होता है बच्चु जिन्ब की भर मुसे पंगा नहीं लेगा क्या नहीं लेगा पंगा कौन दुघut? क्या तुम्जा मुझे चलो जाए मुझे चाड़ा चाड़ा बड़ एफ! हुट! याँआआआएग! फफ! हँग! एँग! आएग। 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 Ï हुआ। आएग। आएग। कोई भी अपनी जगा से नहीं लेगा, पाड़ लो शाले को जड़, जड़, ने चलो ने I'm sorry, Vikas आज की इस हरकत के लिए I'm really very sorry Please मुझे माफ कर दो Vikas Raju भाई, आपके साथियों ने बहुत बच्पना दिखाया वो जज़ की बेटी वो किड्नेप करना चाह रहे थे वो तो अच्छा हुआ कि पुलिस को मालूम नहीं पड़ा वरना आप एक और केस बन जाता अब यह होना था वो तो हो गया, वकील साभ अब आप यह बताएं कि आपने जेलर पेरुमल, पेरुमल से बात की हाँ मैंने जेलर पेरुमल से बात की उनका कहना है कि बैठिये, बैठिये सॉरी मैं जरा राउंड पर चला गया था कहिए, कैसे आना हुआ राजु भाई, मिस्टर पेरुमल आपको इस जेल में वह सा फैसिलिटीस देंगे जो के एक फैसर होटल मिलती है फैसिटार के क्या साभ हम तो आपको टैनिस्टार की फैसिलिटीस देंगे लेकिन सिर्फ जेल के अंदर समझा फिर भी हम आपकी मदद के शुकर गुजार होंगे वकिल साभ पांच तक रुपया थैंकिए सार अनी ताइम है सलाम साथ क्या नाम है तुमारा पपपु सिंग टीके बार जो जी गलाउट तो खबर सच निकली जेल को आयाशी का अड़ा बना रखा है क्या बात है टीवी, वीसीयार, विस्की, इंपोर्टेट सिग्रेट्स तो तुम हो राजू भटनागर जी बच्चों को किड्नैप कने वाले करप्ट आफिसर्स को रिश्वत देकर जेल के कमरों में फाइस्टार होटल का कमरा बना कर रहने वाले जी मैं उन तमाम करप्ट आफिसरों को आज के आज सस्पेंड करा दूगा ने, ने, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे अपनी कीमत बो क्या तुम मुझे खरीदना चाहते हो दुनिया में हर चीज़ खरीदी जा सकती आफिसर खरीदार होना चाहिए वैसे भी राजू भटनागर को परदियां खरीदने का बहुत शौक है तुम सेंटर के आदमी को रिश्वत देना चाहते हो यह स्पेशल चेकिंग है, समझाए मिस्टर राजू भटनागर, तुम्हे पता नहीं है कि सरकारी ऑफिसर के साथ बत्तमीजी करने का क्या अंजाम हो सकता है अब तुम्हे जिंदगे भर जमानत नहीं मिलेगी सर इसे तो सीधा अंडा सेल में डालवा दीजी इसको पता नहीं हमारा पावर क्या है पहले जेलर से निबट लेते हैं फिर इसको बताते हैं पहले जामान उठाओ, सब लेके चलो यहां से, अरे अप क्या बात कर रहे हो तुम, मेरे जेल के अंदर तीन आफिसर आएं और मुझे खबर तक ना हो उन तीनों की वर्दियों को देखकर तो ऐसा लगता था पेरुमल साहब के वो जरूर किसी बड़े रैंक के ओफिसर है और किसी स्पेशल राउंड के लिए आया है कोई राउंड वाउन पर नहीं आया था मेरा दावा है के वो सारा सामान इसी जेल में मौझूद है तुम उन लोगों को पहचान तो लोगे ना Of course ठीक है मैं तुम्हें जेल में राउंड पर लेगा चलता हूं देखते हैं चलों मेरे साथ हम एक से कामकरो जान से देखो, इन में से तो कोई नहीं है आहा चलो पीकर विस्की राजू की पीके सिगरेट फारण की आगए मुजीबत हम सब की तुम तीनों चिंदी चोर अपने आपको समझते क्या हो मैं तुम तीनों को अंडा सेल में बन करा दूँगा ओ साब यह हूल यह पाट किसको देरे लो हम चिंदी चोर है तो तुम कफन चोर है अगर तुमारी नार्कोतों का पता उपर वाले साब को चल गया ना तो तुमारी वर्दी दो मिनिट में उतर जाएगी और धोने के लिए इसके पास आएगी और इस तरी के लिए इसके पास जाएगी बख्कोहास बंद करो। अरे बढ़को मत साब, पहले हमेरी बात तो सुनो। क्या है हम तिनों की थोड़ी कमजोरी है। जैसे मैं, मैं विजियार बे जब तक फूल नाइट पिक्चर नहीं देख लू, मेरे को तो नीन नहीं आती है। और अप उनका क्या है साब, जब तक आप उनके गले के गटर में दोचार घूट नहीं जाते ना, आप उनके दिमाग की घंटिज नहीं बश्टिया। और अपना तो पीडी से भी काम चल जाता है। लेकिन जब इंपोर्टेट सिगर्ड देख लेता हो ना, तो दिल में चलना शुरू हो जाता है। इसलिए मैंने क्या सुचा कि हम सब जेल में तो हैं, तो वो माल हमारे कमरे मेरे वे या इनके कमरे मेरे वे तो क्या फरक पड़ता है। थोड़े हाथ की चालागी दिखाया, थोड़ा खूबडी का कमाल दिखाया और माल को यह दर से उदर चमबद कर दिया। तो कुछ गलत किया साब, मिल्कुल ठीक है। मैं तुम लोग को लास्ट वार्णिंग दे रहा हूं। अगर आइंदा ऐसा कुछ होआ ना। एक मिल्ट जेलर साब, आप ज़रा शान्त हो जाएए। यह हमारे आपस का मामला है। आपस महीन इप्टा लेंगे। क्या खैल है। बिल्कुल ठीक खैल है। सुना था हर सेर पर सवा सेर होता है। और हर चोर पर मोर होता है। आज यह बात साबित कर दी तुम लोगों। रजबाई। क्या है एड़े का निशाना, बेवड़े की ताकत, और यह खोबड़ी की खोबड़ी का चमतकार। यह अगर तीनों एक जगा मिल जायना, तो रहा चलते हैं। कि आख से सुर्मा चुरा ले और उसको पता नहीं चले। तो आप पुछेंगे पकड़े कैसे गए। तो पता बे। जेल में थे इसलिए पकड़े गए। बाहर होते ना तो ढूंडते रह जाते। यह लेकिन स्कीम बहुत बढ़िया बनाई थी तुम लोगों ने। चक्कर में आगया मैं भी। आरे अपने खोपडी का दिमाग खूब चलता है। लेकिन क्या है कभी इसका पासा कभी ठीक नहीं बैटा। एक बात बात पूछू। पूछो। सुनना है कि तुम छोटे छोटे बच्चों को किनाप करके बहुत माल कमा लेते हो। माल तो सभी कमा लेते हैं। फर तुम नहीं समझभाओगे। इसकी समझदानी वो थोड़ी कमजोर है। यूपर का जो माला है न यह खाली है। खाली जगाओं को भरना मुझे अच्छी तरह से आता है। मुझे दोस्ती करोगे। विश्की पिलाओगे। टेली। वो दोस्ती हो ली। टेली। टेली। अकीले कहां पी रहा। गिलास में डाल। ऑखाली। इसको भी दे। चेर्स। लेकिन ये फूल किसने मेंजे। अपन तो बड़ा लेखा नहीं है। यहां पे लेखा है, खुदी देख लीजिए। पागल हुई हो क्या। गिर जाती तो। गिर जाती तो। तुम हो ना सामालने वाले। मैं तुम्हें अच्छी तरह पैचान गया हूँ। तुम्हारी कोई भी चाल अब मुझ पर काम्याब नहीं होने वाली। समझी। विकाव। विकाव, सुनो तो। कितना भाव खाता है। पर मैं भी छोडूंगी नहीं। कर्णि पर्चाव। करें! विकाव। ला-ला-ला-ला ीष करें भेहरेंने स्के पोडूंग बोला ना तुमने मुझे माफ कर दिया देखो, देखो, तुम्हें बोलना ही होगा तुम्हारी खामोशी मुझे सही नहीं जाती बोलो ना, बोलो, जवाब दो विकास तुम्हें बोलना ही होगा मैं तुम्हारा जवाब सुनना जाती हूं विकास विकास बोलो विकास के प्यार को भी हासिल किया और मैं विकास के प्यार को भी हासिल करके रहूंगी लेकिन इस तरह उसके पीछे भागने से तुझे मिल तो नहीं जाएगा न देख, वो तुझे जान पूछ के सतारा है वो जान पूछ के मुझे सतारा है, मैं जानती हूं अंदर य अंदर वो भी मुझे प्यार करता है देख, अब ये सच है या जूट, इसका पता लगाने के लिए, तुझे उसके दिल में जाकना पड़ेगा. But how is that possible? किसी के दिल में क्या है, हम कैसे जान सकते हैं? मेरे अब्बु ने एक ऐसी गोली बनाई है, जिसको खाते ही इंसान सच बोलने लगता है. क्या? तु सच बोल रही है ना? हाथ कंगन को आरसी क्या? ये ले, आजमा के देख ले. लेकिन इसको आजमा है किस पे? देख देख, निलू फर आ रही है. आज इस मोटी को हलाल करते है. चल. हाई, मानिका. हाई, सल्मा. देखो ना, कितनी गर्मी है. अच्छा है ना, तेरे सारी चर्बी पिखल जाएगी. क्या? तो छोड़ ना, इसे तो मजाग करने की आदत है. चुपशश्मू. ले, तु कोल्डिंग थे. थैंक यू. पीपी. तुम भी प्यो ना? हाँ, तू भी ना? कुछ हुआ? क्यों? क्या होने वाला था? नहीं, नहीं, कुछ नहीं. हम लोग तो यह डिसकास कर रहे थे के, जवानी की दिनों में सब के दिल में कुछ-कुछ होता है. तेरे दिल में अभी ता कुछ नहीं हुआ? हाई, जब से मेरा सपनों का प्रिंस चामिंग मेरी जिंदगी में आया है, मेरे रातों की नींद और दिन का चैन दोनों गायब हो गए हैं. उसका दुबला पतला कद मेरी आँखों के सामने पूरा दिन लहराता रहता है. लेकिन वह है कान. मेरी सपनों का राजा है चारली. क्या? इस्क्यूज में, आपता चाते क्यों है? भूरा पहला तुमने विकास के कॉल text पे ना? सिरव विकास के कॉल रिंग में मिला धी है. हां कर दो कर दो कर दो कर दो ये कैसा नशा नशा है ये धड़कन मेरी जवा है सासों में बस जा तु मेरी दिल में उठा तु पा है ये कैसा नशा नशा है ये धड़कन मेरी जवा है सासों में बस जा तु मेरी दिल में उठा तु पा है ये कैसा नशा नशा है ये धड़कन मेरी जवा है बस जा झाल कैसे न देखो मुझे को पिया घबरा रहा है मेरा जिया तुमसे ये दिल कह रहा है ओ छोड़ो सनम ये शर्मो हया ये प्याद है न कोई नया सदियों का ये सिलसिला है आलम है ये देखो दी का दिल मेरे बस में कहा है ये कैसा नशा नशा है ये धड़कन मेरी जवाँ है ये कैसा नशा नशा है ये लुड़कन मेरे ये देखो नशा है झाल झाल ऐसे न लो तू अंगडाईया बढ़ने लगी है बेताबिया मौसम भी है आशिकाना हो ये रात और ये तनहाईया दसने लगी है पुरवाईया मुश्किल है अब दूर जाना मैं ना भी तुमसे कहूता हो तुम समझना किहा है ये कैसा नशा नशा है ये धड़कन मेरी जवाँ है सांसों में बस जा तु मेरी दिल में उठा तुभा है तुमसे कहा है विजुदे काना थादी थादी थादा थादी थाद्टा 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 पज़ंगे गाका आप हाथ मत लगाए चाहिए आप किचन में जाएए ठीक है जैसी तो हर्मर जी मुना बेबी ये सब क्या हो रहा है डैडी मैं खाना बनाना सीख रही हूँ और आज के बाद आपको सिर्फ मेरे हाथ का खाना खाना पड़ेगा चलिए शुरू हो जाएए शुरू हो जाएंगे शुरू हो जाएंग अब हर लड़की को एक ना एक दिन तो अपने टैडी का घर छोड़के जाना ही पड़ता है और अपने पती के घर जाकर उसे खाना बनाना ही पड़ता है तो मैंने सोचा क्यों ना अभी से प्रैक्टि शुरू कर दिजाए अच्छा मतलब यह क्या है येस डैडी मैंने इस अब आपकी उमर इतनी हो गई है कि ये फैसले आप खुद ही कर लिया करें अफकोस डैडी मैं कॉलिज में पढ़ती हूं और मेरी उमर 21 साल की है मतलब कि मैं बालिक हो चुकी हूं और इससे क्या होता है इससे ये होता है डैडी कि मैंने सोच समझ के अपने पूरे होश दोच में अपने लिए एक लड़का पसंद कर लिया है आई कैसी और मैं ये चाती हूं कि आप उसके घर जाकर उसके मम्मी पापा से मिलकर हमारी शादी की तारिक है कर दे मतलब यह कि आपने अपनी ही मर्जी से शादी कर ली है क्यों नहीं शादी मेरी है मेरी मर्जी से नहीं होगी तो क्या आपकी मर्जी से होगी और डैडी मैं कह देती हूं अगर आपने मेरी शादी में कोई भी रुकावट डाली, तो मैं लड़के के साथ भाग जूँगी हाँ, और आप मेरा कुछ नहीं बिगार पाओगे, हाँ, ज्यादा से ज्यादा होगा क्या कि एक तो साल आप रूठिर होगे, लेकिन क्योंकि मैं आपके एक लोती बेटी हू आप मुझे मना कर घर वापस लेएंगे, लेकिन अगर आपने ऐसा नहीं किया, तो मेरा बेटा, यानि के आपका नाती, दफा नंबर, दफा नंबर, दफा नंबर क्या डैडी? यार इस वक तो बिलकुल याद नहीं आ रहा मुझे, खेर कोई बात नहीं, वो तो मेरा वकील नहीं बता देगा, उस दफा की तहट आपके पूरी जाइदात का मालिक आपका नाती ही होगा, बस बेटी, बस बस, आप वाकी एक जज की बेटी हैं, यह हम मांग गए, यह हुई ना बात, बाइद हुए, लड़के का नाम क्या है, विकास फर्मा, दादी मा, अरे सर, आप और यहां, अरे, तुई नहीं जानता है, अरे दादी मा, वो मॉनिका है ना, जिससे मैंने गुर्णों से बचाया था, वो मेरी बेटी है, अच्छा, जिसकी इजदत को विकास ने अपनी जान पर खेल की बचाया था, मैं तो यह जानने आया था, कि विकास किस शेर का बेट है, जिसने मेरी जिद्धी बेटी को आपने काभून कर लिया, आंटी, आप मेरी बेटी को अपनी बहु बनाना पसंद करेंगी, अगर विकास राजी है, तो मैं इस रिष्टे को बजरंग भली का सबसे बड़ा उफकार समझूंगी, मेरे विकास के जिवन में जितनी खुशियां आ रहे हैं, सब तुम्हारी क्रपासे हैं, उसकी खुशियों को भुरी नजर से बचा के रखना, जीवन की हर परिक्षा में उसे सफल करना, तुम्हारी गुरूप की सभी लड़किया पास हो गए, मोना, मोना, साइन्स फिक्यल्टी का रिजाल्ट निकल आया है, और विकास ने पूरी उनिवर्स्टी में टॉप किया है, और जानती हो, उसने आईपियस का एक्जाम भी पास कर लिया है, करुछ पास किप एकल एकल urerente में, तुम्हारी पास कर लिया एक्वार्य पास पास कर खश beer। जानम मेरे हम्दम मेरी जिन्दगी तुम मिले तो ऐसा लगा मिल गई दुनिया की हर खुशी जानम मेरे हम्दम मेरी जिन्दगी तुम मिले तो ऐसा लगा मिल गई दुनिया की हर खुशी जानम मेरे हम्दम मेरी जिन्दगी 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 जानम मेरे हम्दम मेरे खुशी जानम मेरे हम्दम मेरे खुशी जानम मेरे हम्दम मेरे खुशी जानम मेरे हम्दम मेरे हम्दम दर्द जाता नहीं, चैन आता नहीं खसम से जागते हैं, हम तो रात भर च्छा रहा है नशा, आ रहा है मजा है धड़कनी दिवानी, हम भी ये बेखबर जाना मेरे हम दम मेरी जिन्दगी तुम मिले तो ऐसा लगा मिल गई दुनिया की हर खुशी जाना मेरे हम दम मेरी जिन्दगी झाल जाना मेरे हम दुनिया की जाना मेरी जाना मेरी जाना मेरे तूस्दा प्ताना मेरे का रषके लगार चाहतों का सिला, खुब हमको मिला खुशी से जोमने दे, अब तो दिरुबा प्यार के दर्मिया, होंगे सबने जवा जनम जनम न होंगे, मिलके हम जुदा जानम मेरे हमदम, मेरी जिन्दगी तुम ने तो ऐसा लगा, मिल गए दुनिया की हर खुशी जनम मेरे हमदम, मेरी जिन्दगी जनम मेरे हमदम, मेरी जिन्दगी तुम ले तो ऐसा लगा, मिल गए दुनिया की हर खुशी मॉन्टी, मॉन्टी बेटे, कहा गए तुम? आजा, आजा, शावाज, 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 आरे बेटा, जानते हो कौन हम आपके, हम आपके डागा अंकल है, यह देखो आपके लिए क्या लेगा है, यह देखो, ती सारी चौकलेट्स मॉन्टी, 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 आजा, तुम? गुड मॉनिंग सर, मैं यहां से गुजर रहा था, सोचा आपको मिलता जाऊं, आपका नाती है न, बोला प्यारा बच्चा है, वेरी नाइस बॉइ, हाहा यहां तुम्हारे आने का मकसद? किसली की आए हो तुम? मेरे आने का मकसद तो आभे जानते हैं, सर। मेरे प्रैक्टिस में आज तक मैं कोई केस हारा नहीं। मुझे डर है कही मेरे करीयर में कोई दाग न लग जाए। सच का मकाबला करना सीखो डागा! जूट की बुनियाद पे खड़े हुए इस केस में शाहिद हारना ही तुम्हारा मुकदर इसलिए तो आया हूं सर अगर आप चाहें तो मेरा मुकदर शमक सकता है राजू भटनागर जेल की सलाखों से निकल कर एक शरीफ शहरी के जिन्दगी गुदार सकता है राजू भटनागर लाग बुरा इंसान सही लेकिन ऐसान की खिमत चुकाना जानता है एक हसते खेलते मासूम बच्चे को टुक्डों में बदलने वाले हैवान की जिन्दगी को रिश्वत से खरीदने आये हो जस्टिस सतेन जिन्दगी सिन्हा के जमें को खरीदना चाहते हो अब तक तक मैं तुम्हें एक खुदगर्ज और लालची इंसान समझता था मगर आज पता चला कि तुम्हें एक नहायत जलील गिरे हुए और घच्चा इंसान जी चाहता है कि तुम्हारी वकारत की प्रैक्चिस के द्लैशन को जब करा दू दफाओ जाओ यहां से get out of here and don't ever come back Your Honor, पुलिस तहकीकात और फॉरेंसी जाच से ये बात साबित हो चुकी है कि वो बच्चा से धिल्शामदास का ही था जिसका किड्नैप और मर्डर राजियू भटनागर नहीं किया था यह नहीं वो फाइस जिसमें राजियू भटनागर के खिलाफ सारे सुबूत है Your Honor, अब फैसला आपके हाथ में है लेकिन कोई भी फैसला देने से पहले आप यह जरूर सोच लीजीगा यह शक्स समाज, पुलिस और कानून सब के लिए खत्रा है इनसानियत के नाम पर बदनुमा दाग है इस वहशी दरिंदे के लिए तो फासी की सजा भी बहुत कम है इन रिपोर्ट को स्टडी करने के लिए अदालत को थोड़ासा वक्त चाहिए लहाजा अदालत अपना फैसला तीन दिन बाद चुनाएगा जजज साहब जजज साहब जजज साहब, आज तक हिंदुस्तान के जिस कोर्ट में मेरे खिलाफ मुकदमा चला है उस कोर्ट के जजज के घर में मैंने चायज जरूर पी है ये मुकदमा खत्म हो जाने के बाद, उम्मीद करता हूँ के ऐसा माकाब भी मुझे देंगे शौर, हम आपकी खाहिश को पूरा करेंगे थैंक्यू अदालत ने आपको छोड़ दिया तो मेरे घर में और सख्त सदा दी तो जेर में जी आ, लेकिन अदालत का फैसला तो आप ही के कलम से लिखा जाएगा ठी हा बिलकुल, मेरा कलम जब कोई अदालत का फैसला लिखता है तो उस पर मेरा नहीं इंसाफ का हक होता है ओ, अच्छा अच्छा तो फिर आप अपनी उस इंसाफ की ताकत को बता दीजेगा कि urgeaux Bhattnaga जो है वो दोस्तों के ढोस्त है और राजू साहब आप मुझे धंकी दे रहा है यह धंकी दे रहा हूं जी नहीं जेस साहब मैं तो गुजारिश कर रहा हूं, रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे ऐसी ही गुजारिश, ऐसी ही रिक्वेस्ट लेके आपके वकीर मेरे घर आए थे जी है मैं जानता हूँ और आपने उस साले को गेट आउट करवादे थे घर से और इसके बावजूद आपके इतनी हिम्मत कि आप इस उसम की गुफ्तगू मुझसे करें अरे नहीं नहीं जासा मैं तो मैं तो आपको सिर्फ ये बताना चाहता था कि राजू भटनागर जो है वो कोई आम आदमी नहीं है पैंतिस साल में मैंने पैंतिस सौ मुझरिमों के साथ इनसाफ किया है लेकिन आज मुझे ऐसा लग रहा है कि उन सबसे ज्यादा घटिया कमीने और जलील इनसान आप है एक बात और सुन लो राजू भटनागर गानून की नजर में तो तुम गुनेगार हो ही आज इनसानिय की नजर में भी तुम गुनेगार हो गए हो तू तो कहता था कि दो चार पेशी दो चार सुनवाई और मामला फिनिश एक बात यादर कड़ागा अगर मुझे सजा हुई ना तो बरेगा तू भी उस्सा करना सेथ के लिए बहुत बुरी चीज है रिलाक्स अरे क्या रिलाक् इस केस की चावी जस्टिस सिना के हाथ में है वो चाहें तो तुम्हें बाइजजद परी कर सकते हैं और वो चाहें तो तुम्हें भांसी के भंदे पलटका सकते हैं You understand what I mean? Huh? You understand? Yes. I know what you mean Aray kya Raju bhaai, nau kalak se round per round marre ho बोलो तो से कि क्या परिशानी है यार अरे दोस्ती की है तो निवाना भी सिखो यार क्यों? अरे आप उनको मालूम है राजु भाई को क्या हुआ है क्या हुआ? तब हम लोगों की रहाई का दिन है, जेल से जा रहे है इसलिए राजु उहाई जारा उदा सुगे बाहर निकल कर तो तुम लोग वही छोटा मोटा काम करोगे कितना कमा लेते हो? राजु भाई बुजरुगों ने कहा है कि आवरत से उसकी उमर और मर्स से उसकी कमा ही नहीं पूछनी चाहिए ने, मेरे पूछने का मतलब कुछ और था बाहर निकल कर अगर मेरे एक छोटा सा काम करोगे तो उसके बदले में पांच लाख रुपे दूगा पांच लाख? तीनों को पांच-पांच लाख पांच-पांच लाख यह कि करना क्या है? किटनाप करना है इस बच्चे को अगवा करना है इसे एक बीड़ी पिला अरे जेव में पांसो पश्पने और बीड़ी मांगता है मांगनी की आदत पड़ गई ना चोर चोरी से जाता हेरा पेरे से थोड़ी जाता है सलाम सब यह हमें सलाम करने वाला कौन पैदा हो गया? क्या है बई? वकील साब ने आपके लिए गाड़ी बेजी है वकील साब? अबे वो वकील की अपने फीस नहीं दिय था ना तो उसने आपने को सजा करवा दिया था लगता उसने गाड़ी बेजा नहीं जी यह डागा साब ने भेजी है ओ डागा साब ने? वो वकील साब जो बातों के सच्छे हैं दिल के अच्छे हैं शकल के लुच्छे हैं वो वकील साब वो वकील साब ने बहुत अच्छे उन्होंने गाड़ी बेजी है दरवाजा कोलो गाड़ी मेट है ना पिल कभी, चलो, चलो, आखो है, इदर, बड़, बड़, यह बाप, यह नोट असली है या डुपलिकेट है, खुद हाथ बढ़ाओ, और देख लो, रही यार, बिलकुल असली है, लगता है अभी अभी नासिक के टाकसाल से निकाल कर लाया है, गरम है क्य अरे एकदम गरम है, यह फाइल है, इसमें लिखा है कि बच्चा कितने बज़े सोता है, कितने बज़े उठता है, कितने आउंस दूद पीता है, दिन में कितनी बार पीता है, उसके घरवाले उसे कब और कहां घुमाने ले जाते हैं, लेकिन याद रहे, मुझे बच्चा 24 कितनी खंटे के अंदर चाहिए, नहीं तो, नहीं तो, एनिवे, मेरा प्लान इस तरह है, एक मिनिट बगिल साब, हम लोग काम करने का इस्टाइल ऐसा है, कि काम तुमारा, पीलान हमारा, करेक्ट, यह अपना यार खोपडी है ना, इसकी खोपडी की चक्की जब चलती है न तो भगवान भी शायतान को याद करना शुरू कर देता है, क्या करता है? शायतान भी भगवान को याद करता है, यह बराबर है, गरेक्ट सुन ओ, शेरा वाली, जोता वाली, दर से तेरे कोई, जाए ना खाली, विगडी बनाती है तु, सब के काम आती है तु सुन ओ, शेरा वाली, जोता वाली, गर से तेरे कोई, जाए ना खाली, विगडी बनाती है तु, सब के काम आती है तु सुन ओ, शेरा वाली, जोता वाली, दर से तेरे कोई, जाए ना खाली तेरे मन में है क्या किस तो है पता तेरे मन में है क्या किस को है पता कुछ होता नहीं तेरी मर से बिना हमने बस यही मां की है दुआ हमें सपनों का संसार दे चाहे दिल जिसको वो प्यार दे सुन ओशिरा वाली जोता वाली दर से तेरे कोई जाए ना खाली कोई धूंडे यहा कोई धूंडे बहा तेरे भरती गगन तेरे दोनों जहा हम तो यहा बस यह सोच के तू बना देगी अपना भी का सुन ओशिरा वाली जोता वाली दर से तेरे कोई जाए ना खाली सुन ओशिरा वाली जोता वाली दर से तेरे कोई जाए ना खाली सुन ओशिरा वाली दोचता वाली थिकडी बनाती मैं तू सबके काव आती मैं तू सबके काव आती मैं तू आज तो कमाल हो गया, पुलिस कॉलनी से बच्चा तो चुरा नहीं पाए, अपनी जान बजा कर भागना पड़ा खोपड़ी की खोपड़ी यहां अटक गई, अब मुझे कुछ नया आइडिया सोचना पड़ेगा आइडिया आइडिया सोचना तेरा काम नहीं है, ब्योड़ा तु ब्योड़ा पी, सोचना काम मेरा है अबे मुझे चालेंज मत दे, मेरी खोबड़ी के इंजन में ये बेवड़े का पेटरोल जाने दे, फिर देख मेरी आकल की गाड़ी कैसे दौड़ती है ये लो अबे, ये क्या है, सिर्फ उबले हो चने, ये रा को घोड़ा समझता है क्या आज तक तो यही काते थे, अचानक हाजमा क्यों खराब हो गया अबे, अपने पैजामे में रहका बात कर, क्या, किसी अच्छी होटेल से, तीन तंदूरी चिकन, तीन चिकन फ्राई, तीन चिकन लॉली पॉप, फड़ा फड़ ले किया अबे ठेर जाए, यह दड़ियल, क्या ने देना, अबे एडे, तेरे भीजय में किड़े पड़ गए है क्या, क्यों, इतना लंबा ओर्डर तो दे दिया, अबे बिल तेरा बाप चुखाएगा क्ये मेरा बाप चुखाएगा, अबे बिल देने के लिए बड़ा दिल होना च और यार, क्या आइडिया यार, अपन लोगों की कडकी तो दूर हो गई, फिर ये देशिकाई को पीने की, स्कॉच मंगा, स्कॉच मंगा, स्कॉच, स्कॉच, पीने के लिए थोबडा दूसरा चाहिए, यह लिए लिए चलेगा, और बेटा, बारा स्टो रुबी की बाट ल एक तो वैसी वो बच्चे को पूलीस की कॉलीस होड़ाना बहुत मुश्किल काम में बता रहा हूं है तेरे को तो फिर क्या करें? तुम दोनों ठहरे अंगुटे चाप लेकिन आपन मीडिल फेले क्या? अबै ठीक है ना क्या गड़ी-गड़ी यही बात करता रहता है और नोकार पीछे, पीछे कॉर्टर में रहते हैं, क्या? अरे जियो मेरे लाल, दारू पीके तो तेरी खोबड़ी की जोबड़ी में ट्यूब लाइट जल जाजी है और डाल पे यह ले, जल्दी इसे लंबा घूट मार ले लाल पर यह अंदर जाएगी न, कुछ न कुछ बाहर नाचते निकलाएगा आई रे, बात पिले क्या हुआ? अरे अंदर आग लग गई है आइडिया अगर ऐसी ही आग जच के बंगले में लग जावे तो जल्दी करो, जल्दी से पानी लाओ आँ में था राभुताकर जल्दी हो राभ ठर रही है जल्दी खाफ उजाओ क्या आग लगी है वह अबे तारीफ करा अरू अरू बापरे, क्या आग लगी है बयाना का लगी है अरे यह भी कोई आग है यह तो यूँ बुजाएगी अबे तु बिटवाएगा यह एक ने पांच फर्वेट चाहिए इसको बुजाने के लिए ओफो आप लोग बहसी करते रोगे या कुछ करोगे भी अब लोग फोन करका आते तू आग बुजाएगा तू इधर पीजा रहा हुदर जला पूरा भंगला देख लिया बच्चा तो कही नजर नहीं आ रहा है तूने बच्चे की फाइल देखा था ना उसका नाम क्या है मौन्ती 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 अब लिए बच्चे का आवास दे रहा हूँ होज़़़ तूल मौन्ती मौन्ती मॉन्टी मॉन्ट मॉन्टी यह क्या कर रहे आप? क्या कर रहे आप? पानी देना ओफ़ो, यहाँ नहीं यहाँ लगी है मॉन्ट मॉन्ट मैं जड़ा इसको पकड़ेंगे आप? इसको घब रहे मत मैं आ रहाँ लेकिन कहा जा रहे आप? आरो, आरो ओफ़ो कुछ पता चला? ची डड़ी फायरमेन के भेस में वो तीनो किड्नैपरी थे कुछ ही दूर उनके कपड़े भी बरामत हुए लेकिन लेकिन ये पता नहीं लग रहा कि इस सब के पीछे उनका मकसद क्या है? हलो, इस दिन हाई है? आपका नाती हमारे पास सही सलाम होते कौन हो तुम? किड्नैपर हमारी बात मान लोगे तो बच्चे को खरोंच तक नहीं आएगी वरना मुन्ने के बदले में कितनी रखम चाहते हो तुम दो दिन के बाद सब मालू पड़ जाएगा तब तक खामोशी से दूसरे फोन का इंतजार करो और हाँ, बच्चे को ढूनने के कोशिश मत करना वरना उसकी जान को खत्रा भी हो सकता है हलो, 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 हलो यह उसे किड्नैपर का फोन था क्या चाहिए इसे, डैटी क्या चाहता ये कितने पैसे चाहिए इसे मेरे मुनने के बतले दे दीजे ना, डैटी प्लीज, दे दीजे ना विकास, विकास, अगर मेरे मुनने को कुछ भी हुआ ना तो मैं तुमें कभी माम नी करूँगी किसे कमाम नी करूँगे मैं बेटी बेटी मेरा मुन्ना मेरा मुन्ना रो रहा होगा उसे भूख लगी होगी मैं अपने मुन्नी के बगहर नहीं रह सकती में बार जाऊंगी उसे मेरा मुन्ना ला दो मेरा मुन्ना ला दो अबे, ये तो सलाब बहुत चालू चीज है, अबे, आँख मारता है बहुत रोमेंटिक माबाप क्यो अलाद मालूम पड़ता है अबे, क्या गड़ी गड़ी आँख मार रहा है, आँख माने का नहीं चाल, कड़ो आजा, अभी आप उन कपड़े बद लेंगे, मैं तेरे को हीरो बनाता हूँ आजा लेट जा, पाउंच सिधा करना अभू, अरे, आर मैने भी अभी, चलो, ये ये पाइन करना ये, ये पायर, आई दूसरा आईश्यवाश्या आईश्यवाश्या ये वी ना साला क्या दिख रहा है, बिल्कुल मेरे जैसा हीरो आईश्यवाश्या पिले प्योडा इसका कुछ करना वो पेट पूजा, जल्दी करना यार कितना टाइम लगा रहा है दूद का बाटली तयार है दोस्स, अभी पिला देता हूँ आ, आ रहा है तु छोड़ मैं पिलाता हूँ, आज़ा आज़ा आराम से पिलाना ये ले, दूद पिले दूद पिले अरे ये ले आरे शकर डाला है कि दी यारे दो चमल शकर डाला है ये ले, ये ले एक मिनट, एक मिनट चकर गरम तो नहीं है गरम अभी करता हूँ फैर रहे तू इदर इसे पकट अरे जल गया जल गया इतना गरम है गरम है बूशता है अरे इसने मुझे चेक करने के लिए बोला था अरे जब। चुप करां इसको ऑरे अरे अरे चुप हो जा रिटे ऐसे तो मैं नहीं चुप होने वाला हम लोग जगणा नहीं करने गहांices उसको देना यार यिकार चुप कर इससे ले जाना यार चुप हो जा अरे चुप हो बाबा अबहे मरवा दिया ना वो रात भर उता रहेगा ना खुद सुएगा नाम को सुने देगा अरे कैसे रोएगा? अभी आइडिया निकालता हूँ पहले घुट मारने दे मेरे को खाली है आइडिया चाहिए तो बोतल भी चाहिए अभी मैं बोतल लाता हूँ रास्ता किदर है? इदर है हारे हाँ रास्ता तो मालूम नहीं, आइडिया देगा ये लिजे साहब हलो, डॉंग नमबर प्लीज क्या चाहिए साहब फोन करना है साहब दस बज गए है, मुझे दुकान बंद करनी है पहले अपना मूव बंद कर ये ले, साव रोपिया दुकान एक गंडे के बाद बंद होगी फोट, फोट, फोट क्या नमबर है? हलो अरे ये कैसा बच्चा पहदा किया है ना दूद पीता है, ना सोता है रोता है, रोता है, रोता है कान हो तुम हम वही लोग है, जिसने बच्चे को किड्नेप किया है, क्यो रोता है वो देखो देखो भीया दूद में शक्कर कम होगी यह यह दूद बहुत करम होगा कोही न कोई वजातो है जब दूद नहीं पी रहा बहुत रो रहा है किया मेरा मुन्ना रो रहा है अरे रो रो क्या हमारे दिमाग का दही बना दिया है उसने अब उसको सुलाओ कैसे सुनो, सुनो वो ऐसे नहीं सुएगा आप आप उसे प्यार से गोद मिलेकर तीर ऐसे उसकी पीट से लाए फिर उसे लॉरी सुनाएंगे तो वो सुझाएगा लॉरी? यह लॉरी क्या होता है? लॉरी लॉरी काना भीया अच्छा हलो मोना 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 किसका फोन था मोना हमारा मुन्ना भूका है विकास वो रो रहा है वो सुना मेरा भूकचा वापिस लादव ुदी मेरा भूक्चा वोसे मेरा बुननचभी मेरा मेर。 मेरा भूक्रह sut यह bit तू के हसर washing हसर आ के एक बच्चे को नहीं चुप करा सकते हैं और खुद को बड़े तिस मारखा समझते हो तु चालीस मारखान बन जाना है, तु तरह चुप करके दिखा इसको अभी चुप करा देता हूं, बस एक लोरी बता दो लोरी? वो क्या होती है बे? लोरी वो होती है जो एक मा अपने बच्चे को सुलाने के लिए गाती है अभे, मेरी माने मुझे क्या गा के सुनाया था मेरे को याद नहीं और मैने आज तक किसी दूसरी औरत को मा बनाया नहीं, तो मेरे को क्या मलूँ मैं समधिया, लोरी वो होती है जो महमूद ने कुवारा बाप ने बच्चे को सनाई थी वही वही अभी आपन की खोपड़ी में थोड़ी थोड़ी लोरी घुमना शुरू हो गई है सो जाना तो सो जाना सो जाना भई सो जाना अबे अब क्या हुआ क्यों है रोता हुआ हम तुझे जान गए तुह पहुचा हुआ सरदर्द है सारा हाँ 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 अपने बचे बारा हमने तो यह माना कि तुह है बाप हमारा बाप हमारा अबे अब क्या हुआ क्यों है रोता हुआ हम तुझे जान गए तुह पहुचा हुआ काहे तु शोर करे रे बचुए काहे तु शोर करे रे बचुए काहे तु बोर करे रे बचुए क्या चीज बता है तु बचा या बला है तु अब उनको गरम मत कर यू नाक में दम मत कर अबे ऐसे चिलाएगा तु ये सोईगा कैसे तो क्या करूं वही ऐसे गा ऐसे सोजा तु मेरे जानी ये होगी महरबानी मत और तिला पानी याद आई हमें नानी जब तक न मिले माल तु है आक का तारा अबे अब क्या हुआ क्यू है रोता हुआ हम कुझे जान गए तु है पहुचा हुआ चुप हो भी जा तेरी तो मत भाव खार तु है तेरी तो बंगा न ले तु हमसे शाणा न बन कसमसे हम आज कल है कड़के पैसे जो गिरे जड़के चल देना फिर ए लड़के पतली गली पकड़के अब सोबी जा हमको भी बाड नींद ने मारा अबे अब क्या हुआ क्यों है रोबता हुआ हम तुझे जान गए तु है पहुचा हुआ सरदर्द है सारा हा अपने बजबारा हा हा अपने बजबारा हमने तो ये माना के तु है बाप हमारा बाप हमारा सोजाना, तो सोजाना सोजाना, हואी सोजाना हम... ह강.... ह강... भाजरंग बली, मेरे भक्ती में कमी रह गए है तु मुझे कश देदू मेरे मौंटी की रक्षा करना, प्रभू मेरे मौंटी की रक्षा करना तुम्हारी सवगंद, मैं उस वक्त तक अन्ना का दाना नहीं खाऊंगे, जब तक तु मेरे मौंटी को सही सलामत वापस नहीं लाओगे, मेरे मौंटी की रक्षा करना, प्रभू करना प्रभू करना थाइब अन्ना प्रभू तेरा नाश्ता तयार हुआ कि नहीं बे बना रहा हूँ यार भेजा काय को कहता है जल्दी बना नहीं तो नाखून के साथ साथ उंगली भी खा जागा सला क्या करता है बे मुभे दूग रहा है इद इद दूग बोट आलो आ सला कचरपटी के वलाद देखूं क्या हो रहा है भारत देश में ए खोपड़ी तेरे को तो अंग्रेजी पढ़ने को नहीं आता रहे किसको पढ़ना नहीं आता है ने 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 मेरे को नहीं आता है बिल्कु नहीं आता है पढ़ना नहीं आता तो क्या हुआ, देखना तो आता है, वो भी स्टाइल से अब क्या हुआ? अब यह क्या है? इतना थूखता कुई, तेरा मुह के बाल दिये? अरे मैं तो हुदर थूख रहा था चाप, मारूगा साला, जूटा कहीं का ची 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 शर्पई मालता था जन्ना साला अरे, वो तो बच्चा थूख रहा था अरे बच्चा! अरो! पखला जिली! अपे, क्या करता? अपे, लुका बढ़ना, क्या करता? अरे यार, तुम जगडा करोगे या बच्चे को डूंडोगे? अरे मकल मैं इस दर्वाजी सारा था अरे उदर क्या देखा? इदर, इदर दल, दल खुपड़ी, इदर से देखा था बच्चा ना चला देख रहा था अभी कितर है बच्चा? बच्चा अंदर जाख रहा है अरे! वो रहा है बच्चा खुपड़ी, पकलो अरे, पकलो गिर जाएगा अबे ये गिर जाएगा अरे गिर गिया तो अपने पंद्रा लाग कहे हाँ कादीर मजा मैं पकड़ता हूँ आचा बहुत लगा क्या रही फिट से लग गई सरपे खुपड़ी की खुपड़ी तो पंक्चर हो गई ने, ने अभी बाकी है जग लगा मेरे को अरे वो तो जा रहा है आचा अरे अरे तुझे लगीती ना घेक दिया अभी क्या करेंगे आँ कुद्ते उदर हाँ मैने कुदने वाला कैसे ने कुदेगा अरे आज आज अभी अभी क्या, वान, टू, थ्री, और कुटना? आरे ने-ने, मेरो डर लगता यार, मैं काम करता हूँ, मैं शीडी से जाता हूँ, तुम लोग ऐची जाओ तुम्हारी आने जाने में हमारा बच्चा निकल जागा, वो देख तुआ डांड रहे का मेरे कसा ले रहे खोपड़ी, तु एक काम कर, आग बन कर ले, आग बन कर ले, आग बन कर ले, रेड़ी, वान, तू, आट्री खोपड़ी कहा है खोपड़ी, कहा है खोपड़ी नीचे ला ला चलो बस्तुट़ी कि दर गाया? कोबरी दर गाया? जिरा दो दो दोनीड़ा अरे, चलो कहा है अला? ढू लागा यह जोटु और मोटु कहां गाएब हो गया यार? खोपडी कहां गाएब हो गया यार? पता नहीं कहां चले जार अध उटोप ऐसा नहीं है साले मैं क्या तेरे को भिकारी दिखाई दे रहा हूँ? नहीं तो और क्या है तू? अधित बहस मत करना तू? तो कितना बात मान रहा है नहीं तो क्या जाना हि आउससे की तैसी साला मैं खोब्डी हूँ खोब्डी मैं खोब्डी जा ले उपर से फिक दिए तुम लमने खोब्डी कहають रहे बहुतां मतलब दिखाइँ कोति माला ही वह नीचे कर गया में तु में मर गयाता तेरा भाले में? हा Chapel, तु समझें थे तु ऊपर चाला गया हाछाップ में तूम्हत। वहुंत दुखता है मैं नहीं आता हूँ वो बच्च हम Edge Ben हो चोटा सा कपूर की गोली की तरह गया भोगया है सलाम साहब, क्या मांगता है, रम विस्की या बियर कल रात ठीक दस बजे इस दुकान से एक फोन किया गया था साहब शराब की दुकान है, बेवडे लोग बोटर लेने से पहले टेलिफोन घुमाना शुरू कर देते हैं साहब दस बजे तो मेरी दुकान बंद हो जाती है याद आया साहब, उसने मुझे 100 का नोट दिया था किसने? कालिया ने कौन कालिया? वो दिन में तिन चार बार दारु की बोटले लेने आता है कौन है वो? कहा रहता है और कहा मिलेगा? सार मैं जानता हूँ वो इधर तीन चार दिन हुए रहने को आया है किधर रहता है वो और इस वक्त कहा मिलेगा साहब सामने वाली बिल्डिंग है तौफ फ्लोर पे कि अलोर ठाथ हुए तौफ झाला जाए झाला प्रोर इस। जा कहा गया। सबस्टा कहा गया। समझ मिने आखे शाव। तो इसका मकई तु हटना आया। तू यह बजुदेख। मैं सालेग। यह बजुदेखता हूं। तू इधर ही खड़े तू किधर जा रहा है। कहा रहा इधर। नीचे नहीं देखना हूं। किधर है किधर है किए किसे कैसे खाते जारा है कपाप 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 आजा आज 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 भाग जा पता नहीं क्या चीज का बना वा यह बच्छा यार अंधय हूँ किया देखे नहीं चल सकते है है मैं अंध दिखते हूँ एक तो लड़कियों का मंदीर में आके छेड़ते हो और मुझे मां कहते हो आरे, गार गारें तो रारें, आरे ने आरे! महराजा विक्रम सिंग के परिवार का सिर्फ एक ही सदत से जिन्दा बचा है ये बालक जो तुम्हारे हाथ में है इसको खत्म करके मैं अपने वंश का राज काईम करूँगा कृपाल सेंग नहीं से ना पती जी मैं आपके हाथों इस बालक का वद नहीं होने दूँगा अगर तुम बीच में आओगे तो मैं तुम्हारे भी खत्म कर दालूगा कात कैसा लगा सर बहुत अचा किया अब टेक करेंगे असली बच्चे को लेकर आओ सर असली बच्चा सर वो अभी हाता ही हो गा अरे इतना टाइम हो गया जल्दी बुलाओ सर वो क्या है कि उसकी मा उसको इंजेक्शन लगाकर सिधे यही आ रही है यही आ रही है सर यही आ रही है अरे मुझे पहला नेलाइनी जी की शुटिंग पर जाना है अगर मैं लेट हो गया तो वो मुझे अपनी फिलम से निकाल देंगे हजूर थोड़ा इंतिजार कर लेजिए पहलाजी से बात मैं कर लेता हूँ और मेरा सीरियल कल संडे एर पर आने वाला है आप थोड़ा और वेट कर लेजिए तुझा आप बच्चे को जल्दी लेकर आओ जब भी लेकर आता हूँ लाता हूँ असली बच्चा लेकर आओ अब बच्चा कहां से लेके आओ अरे बच्चा बच्चा चला रहा है इसके साथ तो कुई भी नहींहीं लेकिन मुझे और कोई भी नहीं है मेरा काम तो शूटिंगा पूरा हो जाएगा बच्चा अब तो तेरी नसीब तो स्टार बन जाएगा, हाँ, स्टार अरे, बदंद रूड़ गया रे आप रे यहाँ तो शूटिंग चल रही है अरे, यह फिल्म सीटी है, यह शूटिंग नहीं चलेगी तो क्या रम और विस्की चलेगी? बच्चा रहुजा आरे विसल भच्चा रहिए आरे, वई यह चुटाली सिर्फ एक सदस्य जिन्द बच्चा है किसी का भी बच्चा उड़ा की खाते हो आरे ये क्या कर रहा है ओर दिकाले इन लोग को अरे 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 आप बचा चोनत अरे सरफ पांच मिलीट की बाद ना सरफ एक शॉट ले ना उसके बाद लेगे ना अरे डिरेक्टर को किरा दिया अरे मारो इनको हम जुनियर आटिस से ये काम फाइटरों का है मैं इस फाइटर क्या रहे हैं इनको बलो मारो उनको इसको फकड़तो तु तो मानने को आ रहे यार पकड़तो अब ये पागल है क्या ये चूत हो नहीं रहा आखाली हूं हां हूं का रहा है ये फिल्मी फाइटर है सिर्क नजदीक आते है भारते नहीं है ऐसा क्या तु आपून मार सकते हैं हां सर देखा मैं कितना ओड़के की रहा चुपे यार मुझे पहली मर्दवा पता चला मेरे अंदर कितनी ताकत है यार तेरे अंदर ताकत नहीं है वो ऐसे उड़कर गिरने के पैसे लेते है क्या बात करता है यार दिखाता हूं तेरे फू यह देख करता है देखा कसा मारा मेने लोगों को तुन्हें आकलें थोड़ें मारा है हम दोनोंने भी मारा है यार अरे वो किदेर है कौन अब यार यह क्या फिलम की बुलीज है क्या फिलम वाले नहीं सिकरूटी है असली गपा गप मारेगी अरे बावने बावने यह उन तीनों की तस्वीरे है और यह उस बच्चे की शहर का चपा चपा च्छान मारो मुझे वो चारों किसी भी कीमत पे चाहेगे हम तु लोगन का मुह मांगे कीमत तेप पर हमरी दू बात तु कान खूलके सुन लियू और आट बादलीओ पहला है, यह इन खेलमक गलतियों कौइन जयज नहीं हो और दूसरे है कि हमका हर बरदास नहीं हो हमका हार एक दना बरदास नहीं हो यह आदमी लोग हमका चाही है इस चारों आधमी हम लोग हमका चाहिए और किसी भी कीमत बचाई ही. शहर के तमाम पुली स्टेशन में बच्चे के फोटोग्राफ्स और डिटेल्स मौझूद है. फिर भी कोई सुराग नी मिला? उल्टा किदनापर फॉन पर फॉन किये जा रहे है और दंकिया दिये जा रहे है. शहर मानीची आपको, शहर मानीची है. कहर का चपा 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 चान मारो. एक-एक बिल्डेंग, एक होटल और एक-गेस्थाउस की तलाशी लो. और जैसे भी हो फॉरें बच्चे का पता लगाओ. Do you understand? मैं खुछ नहीं सुनना चाता. I want results and immediately. Do you hear? Immediately. Understand? जाराएँ सकत्र जे टे में खॉरें पचयर होंगी रगे में पॉरेंग तपहूदूर्यस का प्चयर दो.. गाारीक प्रेगे पाल प्यर दो! प्चयर दो!!! पक्चयर दो.. झाल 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 करता हुँटस, करता हुटस हमकि पारफटस करति करता हुटस ओ मार सुट्टे यो है ओ बबा बजरंगबली तेरा लख लख शुकर है तुने इस बच्चे को तो बचाया नाल नाल हम दोनों को भी बचा लिया यार ओ पाई वो तो जा रहे हैं चल हम भी अपनी गड़ी की ब्रेक ठीक राहिए चल चलिए बच गए मितरा और रब तेरा शुकर है ओ पाई तुने बहुत थक गया यार मैं भी बहुत थक गया हूँ मैं तु बलकुल नहीं थका तु कहां से थकेगा थकते हैं जिनके यहां कुछ होता है जो सोचते है तुने काम कर तु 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 चारवत ध्यान मार मैं ऐसा करके सूचता हूँ दिमाग नीचे करूँ को तो थोट बहुत आते हैं देख मैं भी थोड़ा सूचता हूँ लेकिन तु श्रीफ उपर मत देख नीचे भी देख बच्चा है कई निकल न जाये मैं भी थोड़ा सूचता हूँ कोबड़ी के साथ सो कर कोबड़ी में कुछ आता है क्या नहीं क्या है? माफ करना माफ करना बोलके फिर सो गया? यह लोग तु सोच रहे हैं सोचने दो बच्चा ढूनता हूँ मैं बच्चा अगर मुझे मिल जाये तो पांच उसके पांच इसके दस और पांच मेरे पूरे पंदरान लात सब मेरे हाँ अले दोस्तों से गड़्डारी करता है तु नहीं बच्चा डूनडूँगा मैं लेकिन हम तीनो खाएंगे तीनो खोपड़ी खोपड़ी बच्चा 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 बोर मत कर यार अले बबड़े बबड़े बच्चा क्या बोर कर रहा है रहे आ रख्षा में बच्चा खोपड़ी सच्मुच का बच्चा बच्चा बागल होगा रहे का किरे है रिक्षा बच्चा अपने से दूर जा रहे अबी अरे बजरनबली का भगत भी उसके साथ है यह बंदर अपने पंदर लाग लें जागा अरे पकड़ो वारे पकड़ा अरे मेरा आउटो लेके बाग किया अरे थांबारे थांबारे रुकोना भाई कोड़े ए रासेंस दा कोड़े अरे तुमने मेरा भाई की दांके हट्टी तोरती तुमको दिखाई नहीं देता है वो गाड़ी के आगे आगे भाग रहा था अरे आगे भाग रहा है तो क्या हुआ तुमको आखे नहीं है क्या चलो पोली स्टेशन पुली स्टेशन मुझे एरपोर्ट जाना है फ्लाइट पकड़ने ने तो रिक्षा पकड़ने है चलो पोली स्टेशन अरे मुझे माफ कर दो माफ कर दो क्या इसके इलाज के लिए पैसे चाहिए तु क्या करा या अरे तुम हटाना यार बोला ना तुमको बार-बार काई को बीच में आते हो मेरे बाई के हट्टी तोड़ी इसने पैसे लेने लाओ इदा इदा अरे ज्यादा मुझसे लेना एक हजार रुपे दूँगा खुश अरे तुम जाओना यार मैं पटा लूँगा ये क्या है बे आज के बेवडे का इंतजाम पासो अब या खुशाट पांसो के चकर में अगर वो पंदरह लाग रुपे निकल गे तो तो क्सा क्सीटो लाँमा टुदो मामा टुदो मामा टुदो बёँ माम टुदो मामा चहरा जो ना देखेगी मर जाएगी रो रो के चहरा जो ना देखेगी मर जाएगी रो रो के कोई कैसे जीएगी माँ कोई कैसे जीएगी माँ देटी से जुदा होके चहरा जो ना देखेगी ज़र के कौने कौने जो ना देखेगी मर जो पालकाट आन देखेगी मेर जोजी है तिरी इकिल कारी भर के कौने कौने मेर जोजी है तिरी किल कारी गुजी है तेरी किलकारी आ सुन ले मेरी नोरी मेरी गौद में तू सो के चहरा जो नह देखेगी अरे यार इस छोटू ने तो तिकनी का नाच नचा दिया कान क्या कहा छुपा है कठोर, सामने दो आजा अरे पकड़े समय करे कहा अरे वहा मिलीय आपे साले अब भां कि कहा जाएगा आम उन्लोग को जल ठूंड लेगा, भां कर जाएगे कहा खुपडी! फ़े पकड़! अबे यही सब करते रोगों कि भागो किभी? इधर से, इधर से मुर गया, पकड़ तू समाल मेरो का पकड़ रही है, नहीं समाल सकता यार खुपडी, पलिस इधर ही आरही है रो मत यार तु बना यार उन्हें पता चल गया कि हमने इसको किड्नैप किया है मर गया आज तू उन दोनों ने कहीं हम लोगों को पैच्छान लिया ना तो मैं तुम दोनों को छोड़ का भाग जाऊँगा अब अब वकवास करता है मूँ खोलता है तो कुलना काट रहा है नमस्ते क्या हो रहाए नहीं सिर आप उसके आरकदों पर ध्यान मत दीजिये क्या है नहीं उसका उपर का हिस्सा थोड़ा खाली हो गया है अच्छा अच्छा तो डॉक्टर ने कहा है कि उसको जड़ा ठंडी हवा में गुमाई यह तो ठीज रोज आएगा जगो तुम लोगों ने इधर कोई बच्चा देखा है हाँ सब देखा है मेरा मतलब है कि रोज आत कोई सपना देखता हूना कि मेरी शादी हो गई और मैं दरजनो बच्चों का बाप बन चुका हूँ यह भी थोड़ा पागल है सर मैं सपनेवाले बच्चे की बात नहीं कर रहा हूँ मैं उस बच्चे की बात कर रहा हूँ जिसे कुछ लोगों ने किड्नैप कर लिया है कुछ समझ में आया की नहीं यह रही उस बच्चे की तस्वीर अगर यह कहीं दिखाई दे तो पली स्टेशन में ख़बर करना अरे खुपड़ी यह तो हाँ सबसे पहले आपको आपको बताएंगे सब क्योंकि हमारा कड़ता भी है हमारा फेर्स है क्या भाए क्या बात है पागल है pakगल है ना तुम्हारा इलाज कहाँ पर चल रहा है इलाज? क्या कहा है इलाज डॉक्टर दिखित दिखित पागलों के सबसे बढ़े डॉक्टर है उनीख इनको इलाज इनको चल राहे हम um लेकिन खुली हवा में सैर करने के साथ साथ इसके सर पर आवले का तेल भी लगाया अगरो समझे सर आवले के तेल से भी अच्छा इलाज है मेरे पास वो यह है के सुभा सूरज निकलने से पहले ना कि एक नतिनी से पानी अंदर खेंच कर दूसरी नतिनी से निकाला जाए तो इनके दिमाग का सारा मेल बाहर पागलपन दूर और पैदा नहीं वा तो पैसा वा बेश अरे वा हवल्दारी से पहले चौपाटी पे दवा बेशते थे क्या अरे तुमको कैसे मालूप तुम जोची अब क्या हवल्दार मैं काल तीन पागलों की बिल्टो फस गया हूँ यार पैदा कौन ये दूसरा तू दूसरा उसमस पकड़े जाएंगे बहुत जला रहा यार अरे हवल्दार जाओन अपना काम करो यार पकवान पर लोग देखा गये सुनो ये पागलपन के दौरे में किसी को तंग तो नहीं करता पागल? को न? मैं पागल नहीं हूँ हर पागल यह बोलता है कि मैं पागल नहीं हूँ खेर वह बच्चा अगर कही नजर आ जाए तो हमें खबर कर देना क्याओ तो सही अरे खोपड़ी धुआ कि मुझ के आग लगी है आग बुझा तू बुझा मैंनी तू पर दे हम दोनों साथ में आग बुझाते हैं हाँ एक दो तीक अबे क्या क्या तुम्हे आग बुझाई उलो क्या पट्टे है हाँ तो बुझा दी आगी सब फ्रेक्चर कर दिया वो तो पहले इसे था हाँ पहले जी था वो की ते रहे अब हम बच्चा की ते रहे बच्चा अरे यह देख जा रहा है पखलो फुक्रों उसे पखलो अरे यह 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 कर आए ते लो पर नीचे उपर नीचे उपर अबे पहले देखो कितर है बच्चा उप्चरो अब पकड़ो अब देखो वहा उपर बैठा है मकर दूए मारत बादाव किसे पहुजिए है लेकिन अपने पैसे तो जाएंगे पानी में इतने से बच्छे ने बर्बाद कर दिया है खर ज़तो है! जल्दी आई! ओपर ज आगा शाब! बच्चा, वेटो है? बैटो है! बॉट आफे बैटो! आपए बैठो! जल्दी जाओ! जल्दी आए! चल जाओ कर! ओर्फॉर बाइपरे! चालो! अरे! जिसे जाएंगो? आरे! पिर बच्चा लागा चलो बेटे, तुम्हारा राउंड पूरा हो गया, उत्रो नीचे अरे अरे अर्जा अरे नीचे, नीचे हाप बस गाई अरे जो खना यारे अरे कैसे उत्रे अरे अर्जा तो दिमाग पिर यह रहा कहा गया पूरा कभी अधर कभी उधर यह बच्चा है कि क्या है ज़ा शेता अरे अर्टा क्या है क्या है रह तुम लोग क्या समझे थे पैसा देने के बाद मैं अपनी आखे बंद कर लूगा हां बच्चा कहा है अरे कहा है का बच्चा वो सारा उल्टा हमारा बाप है जेड़ फूट का शेतान नाग में तुम कर दिया वासाले न हमारे अरे वो तो हमारे हाथ से निकली गया था बापू बड़े मुश्किल से आमने उसको पकड़ा क्यों इसके नाना के घर से उठाने के लिए अपनी जान की बाजी लगाई है अरे लोरी भी सुनाई और तुम कहते हो तुम्हारे आदमी बगण के लिए क्या है देगो वाकिल साब जो खूपड़ी बच्चे को जच्च के घर से उठाके ला सकती है वाई खूपड़ी बच्चे को जच्च के याँ पहुचा भी सकती है पैसा जल्दी दे देना वरना बेवडे का श्राप लग जाएगा बरबाद हो जाओगे बरबाद तो आप तुम तीनों होगे तुम राजू भटनागर की शायद आदत जानते नहीं वो जिससे काम लेता है उसका इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए बत्ता साफ कर देता है बांदो इन तुनों को ज्याँ जस्टिस सिना येस पीकिंग आप का नाती हमारे कब्जे में है कौन हो तुम और क्या चापते हो राजू भटनागर की रहाई बागल तो नहीं हो गया हो तुम अगर कल कोट से राजू भटनागर को तुमने रहा नहीं किया तो अपने नाती की लाश देख कर तुम और तुम्हारी बेटी जरूर बागल हो जाएंगे इंपॉसिबल नामुम्किन हम अपने फर्द से खर्दारी नहीं करते इस नहीं का इंजाम तुम परदाश नहीं कर पाओगे जेस्टिस सिन्हा हलो हलो किसका फोन था डड़ी किसका फोन था कितने है परका वो मुन्ने के बदले राजू भटनागर की आदारी चाहता है तो छोड़ दीजे राजू भटनागर को मुझे मेरा मुन्ना चाहिए मुझे मेरा मुन्ना चाहिए ड़ी मैं तेरी मम्ता की तड़क को समढ़ता हूं बीटी लेकिन कानून का गला घोटके कानून का रिष्टा आपसे सिर्फ पहसे का है सिर्फ रोजी का है मुन्ना आपका खून है दादी बीठी ऐसे अलफास बोलके अपने बाप के फर्ज को गाली मत दो एक जज होने के नाते दुनिया के हर रिष्टे से बड़े मेरी ड्यूटी मेरा फर्ज है मुना चुप हो जाओ मुना चुप हो जाओ मैं अपने मुन्ने को लेकर आँगा बता मेरा मॉन्टी का है बता मेरा मॉन्टी का है बता मेरा बच्चा का है बता मेरे मॉन्टी को का चुपा के रखे हलो तुम्हारा पती राजू भटनागर को रिमान पर पुलिस वाकप में ले गया है अगर उसने उसे वहाँ हाथ भी लगाया तो याद रखना तुम्हारे पच्चे का हशर बात पुरा होगा नहीं प्लीज प्लीज मेरे मुन्ना को कुछ मत करना भगवान के लिए उसे चोड़ दो अगर तुम अपने बच्चे को सही सलावत चाहती हो तो विकास से कहो कि राजू भटनागर को पुलीस भगवाप से भाग में का मौका दे और अगर ऐसा नहीं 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 हुआ तो एक बात हमेरे कान खुर के सुल लियो क्या हम तोरा बच्चे का इतना टुकुला करदूंगा इतना टुकुला करदूंगा की खिंते खिंते तोरी उम्मर कर चाहिए की! की शुक बात टुकई गुक टुक रच्चे पादर। की शुके खिंते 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 ही मेरे बेटे का पता बताए बगएर मौत भी इसका पता नहीं काट सकती हलो मैं इंस्पेक्टर शांता आपने बोल रही हूं डीसेपी विकास वर्मा को फोन दो बहुत अर्जन बात करनी है एक मिनिट मेडा होल्ड करा बता साइब आपके लिए फोन है इंस्पेक्टर आपने लाइन पर है बहुत अर्जन बात करनी है अलो आपकी बेटे का पता चल गया है सर वो वर्सोवा की सिलवर क्रॉफ्ट बिल्डिंग में देखा गया है हमने बिल्डिंग को चारो तरफ से गह लिया है आप फॉरन चले आए तुम उधर ही रुको मैं अभी पहुचता हूँ इस सूर के बच्चे का ख्याल रखना ये सर फॉरन वर्सोवा चलो कमाँ अरे मेडम आप यहा है विकास जी तो नहीं है हाँ मैं जानती हूँ वो राजु भटनाकर कौन सी लॉकर में बंद है यहाँ यहीं इसी लॉक अप में सामने हाँ अच्छा अच्छा अरे हिलना नहीं वही रुक जाओ मेडम आप पिस्तॉल भरी हुई या गोली चल जाएगी गोली चलीगी नहीं बलके मैं चला दूंगी मेडम आप गैर कानूनी हरकत कर रही है मैं कानून अच्छी तरह जानती हूँ राजू जल्दी आओ मेडम यह बहुत ही खतरनाक मुझनीमेजा आपके वेटे को कडनेप किया है अबेश्चो मैं कहता हूँ आप लोग वही पे पास्मात आना मैं कहता हूँ आप लोग जो मैड UV या आप गट कर रही है मैं कहता हूँ कि है दिखतो दिखतो खोपडी, ए खोपडी, अरे यार कुछ ऐसा चक्कर चला ना के राजू के आने तक अपने को ब्योडा मिलता रहे अरे तेरी ये दारू की वज़ा से हमारा यहां लुआ है वो कैसे तेरे ही कहने से खोपडी ने जेल में राजू बढणागर को लूटने का प्लाइन बनाया था वो ना होता तो राजू बढणागर से दोस्ती ना होती और ना ही हम बली चटते अरे तुझे भी तो इंपोर्टेट शिग्रेट और तंदूरी चिकन चाहिए था ना अबे यार ये बकवास करके क्या फाइदा है ये सोचो ना कि यहां से डिखले कैसे अरे यार सोचने का काम तेरा है अपन तो तेरी सोच पर आमल करते है मैं लोड़ा के तेरे पास आता हूँ तो अपने पैर से मेरी ये रसी खोलता हूँ अरे अच्छा है यार एड़े मेरे पैर खोल इसलिए तो कह पाऊं दारू कम पी देख नहींगा मेरे पाऊं भी बंदे हुए अब तो अगर घुवानी मदद करे तो फिर बचने का कोई चांस है नहीं तो कहे काम से ये लो आ गई फसाद की जड़ देखा मजाक उड़ा रहा है हमारा आओ कनया लगता है तुम्हारे कारें डूबी है हमारी नया तुमको उठाया था ना शायद उसी की सजा मिल रही है हमको क्या है अप्य चलाला मत आज तो बुझा भी नहीं पाऊंगा मैं हालत देख रहा मेरी प्योड़े प्योड़े आग तो नहीं लगी है लगी है क्या अरे खुबड़ी हेलना मत तेरी रसी जल रही है जल दी खुल अरे आराम से या खुपणी अरे तोड़ देखा खुल गया। खुल गया। खुल गया अधे और धे मेरे राजा, तू तो सचमुल का करीओ निकला यार। ऊपरिए उक काम करते हैं। इसको इसके घर पहले पहुंचा देते हैं। पहली मरदा तूने अकलमंदी की बात कही है। मैं यही बोलने जा रहा है तू सब बोलने जा रहा है, चल पकड़ इसको पकड़ जल्दी, बग़ो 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 देखो हर काम समझारी से होना चाहिए इसमें गलती की कोई गुणजाईश नहीं और शुरुगा वेलकाम राजुबाई, वेलकाम आजादी मुबारक हो मैंने कहा था ना डागा कभी हारता नहीं इस तुरुप की मेम ने तो बाजी पलट दी, नहीं भाई मेरा इस जेश सरी करने का इंजाम किया कि नहीं मड आलेंड पे बूड आपका ही इंतिजार कर रही है लेकिन अभी खबर आई है कि शेहर में पुलिस नाकबंदी शुरू कर दी है राजी उफटनागर को पुलिस के साथ आंख विचोली खेलने में बहुत मदा आता है तु देखना डागा मैं क्या करता हूँ तुम लोग कुछ भी करो, मुझे मेरा बच्चा चाहिए कहा है मेरा मुझना बोलो कहा है मेरा मुझना कहा है मुझना मुझना लाके दो बच्चा कहा है बच्चा यही होगा अचले देखो तागा साथ उपर तो कोई भी नहीं है और बच्चे के साथ साथ वो तीनों लोग भी गायब है अभी तक वो रसी नहीं बनी है वकिल साहब जो हमें बान सके और तुमने तो सुना होगा बानने वाले से बड़ा खोलने वाला होता है खोलने वाला नहीं जलाने वाला और जब वो खुस्य में आयागा न तो तुम बहिमानों की लंका को जला कर खाक कर देगा कहे ना क्या चाहते हो तुम अजब भाई हम लोगों का रिकार्ड है कि हम लोगों ने बहिमानी का काम भी हमेशा ही मांदारी से किया हमने तो बच्चे को किर्नेप किया लेकिन तुम्हारी इस वकिल ने पैसे देने से इंकार कर दिया जूट बोलता है ये बच्चा ये लोग नहीं मेरे आदमी लेके आए थे अच्छा तो जजद साब के घर भी तुम्हारा ही आदमी गए थे ना उसके घर पे आग भी तुम्ही नहीं लगाई और वो जो छोटा सा है उसके नखरे भी आप भी ने बरदाश्की है शायद इसको बताओ उसने हमारे इसी बैंड बजाई है के बताओ नहीं जानते है अभी टाइम नहीं बखवास बंद करो और ये बताओ के बच्चा कहा है देखो राजु बाई आपन तो पब्लिक टेलेफोन है सिक्का डालो और बात कर लो तुम्हारे पैसे तुम्हें मिल जाएंगे ये मेरा वादा है वादा और आदा आपन नहीं पजानते है अपनका उसूल है ये साथ दे और उसी हास्ते ले क्या बताओ रुड़ू ये रे तुम्हारे पैसे हमारा बच्चा लेगिया तुम केरे जाओगी तुम ये हराओगी वादा ये तु बच्चा लेऋ व कमान, कमान, कमान जड़ जड़ बनका बच्चा लेड़ू अपने पाल तु कुत्वों से बोल, हतियार फेंग रहे बोल बोलता हूना चलो भई कुत्व, हतियार फेंग दो ये रहिया आपकी आमानत इसी तो हम आपी के पास ला रहे थे लेकिन आपको देखा इसलिए रुख गए माना माना मेरा बच्चा है खबरदार खबरदार कोई नहीं हिलेगा एए चल उदर चल उदर चल कुत्व साला है अब बोलो के तुम गद्दारों के साथ क्या सुलूक किया जाए मेरे पास वक्त बहुत कम है वरना मैं तुम लोगों को तड़पा तड़पा कर तड़पा तड़पा कर ऐसी मौत मारता के मौत भी शर्मा चाती अफसोस अफसोस कि अब तुम्हारे साथ ये भी मरेगी पूछो क्यों पूछो क्यों क्योंकि राजू भटनागर अपने पीछे कोई सबूत नहीं छोड़ता और रहा सवाल इस बच्चे का अरे ये बच्चा तो ये बच्चा तो मेरी जान है जान क्योंकि ये मुझे पुलिस से बचाकर अपनी बोर्ट तक पहुचाएगा और उसके बाद मैं इसके चोटे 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 तुकले कलके मश्मियों को खिला दूँगा जो आप आप मज़ आ लेको, मज़ आ लेको आप पहाँ आप्या आच्चा बादी पकारा पल्यवट आप आप नही बुन्ना हमका बेक कुबरा के कहा जाती है चमिया रहे करीव करें बाहे करोताया कुछा बन्रेट सिर्फी एलभ ओिए estás학 झाल धब धिर भ्प ख़्ध जाय एल प्ड 가운데 घल प्लेट पॉ़ क्रीभ हुआ हुँ ! आरें! और मेरी मुदू! इढ! हाँ! बच्चे यारण! गुन अन्यो, और मेरी! लुणा! बराँ! अब पाकेट देखूं तो अरे शाला कुछ भी नहीं अन्या या ये क्या कर रहा है पर्स चुरा रहा है पईसा तो मिलने वाला ने दाना पानी को कुछ तो चाहिए पर इतना बड़ा पर्स है खाली पांच रुपया इसमे या अरे यार मारते भी हो और पर्स चिनाते हो तुम लोगों शरम नहीं आती अरे शरम तो तुझे आनी चाहिए पर्स में सिर्फ पांच रुपया राखता है शाला मार शाले को यी बच्चा हम के दिरानी वरना हम तुका गुणी मार डेप नहीं वे बच्चा नहीं दोंगी हमको गोल नहीं मारिये, हमको धरुमान का भागतू चल जाएगी, चल जाएगी, चल जाएगी, भाई अरे, इधर, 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 किस चागता है अरे हम hero party के, villain party उधर है, उधर, उधर जाएगी, कोई पाशकर ना जाएगी कोई पसकर न जाएगी अरे, अरी भापरे, तो बोलता में अचसरा मार दिया, कभी ऐसा लग दे आता तो अरे मुझे मार रहे हो बच्चे का क्या बच्चा धूंड़ो बच्चे की दिर चलो नहीं छोड़ दो छोड़ दे मेरे मुंदे का पकड़ो सबको कोई भी भाग दे ना पाए विकास विकास राचु भट्टाकर हमारे मुंदे को लेके बाग गया अब राओ नहीं मॉनिका मैं मॉंटी को साई सलामत ले गर आऊँगा मेरा बच्चा मुझे दे दे अँ हाँ मेरा बच्चा मुझे वापस कर दे कमान और मैं कहता हूँ कि नहीं दूगा रुक जा वरना तुझे जान से मार दूगा अरे तू मेरी जान तब तक नहीं ले सकता, जब तक तेरी जान मेरे पास है और अगर हिम्मत है, तो चला कुछी चला पापा, पापा पापा अजय करे आर बुझ पापा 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 वाँ वाँ अध अँग अजय वाँ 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 तूले पुझ वाँ नहीं सर, रुख जाए सर, कानून को अपने हाथ में अमत लीजे, सर प्लीज, है लेकर चलो से, उटाओ, चलो रेकर जाओ नहीं सर, प्लीज पॉंटी, पॉंटी, मेरा बच्चा राजू फट नागर क्या देखता है, क्या देखता है, वो तो विका साब ने तुझे जिन्दा छोड़ दिया, हम होते हैं न हम तो राजू के भट को भुट्टे की तरह भुंते, और नागर को नागरा बनाकर पैर में पहना देते विकास साब, हम सबको माफ कर दीजिए हम लोग कारण आपको बच्चा लफड़े में आ गया साब इसलिए हम बहुत शर्मिंदा है सच पूछो तो भगवान ने आप तीनों को हमारे बच्ची की रक्षा के लिए भेजा था अगर इनकी जगा राजू की कुंडे मॉंटी को उठाले जाते तो ना जाने हमारे बच्ची की क्या हालत होती मैं कानून से गुजारिश करूँगा कि आप लोगों की सजा में रियायद पढ़ती जाए सजा तो हम लोग यह खिज़ा है जय हाँ जैसे पेट को खाने की ज़रूरत पढ़ती है वैसे हमें दो तीन मैने के बाद सजा की ज़रूरत पढ़ती है लेकिन इस बार सजा काटने के बाद जब हम बाहर निकलेंगे na हम मौंटी बाबा की सौगन खाकर कहते हैं कोई बुरा काम नहीं करेंगे अरे वाई येडे तुने तो पेड़ा काने वाली बात की ये सब मौंटी बाबा के साथ और बजरंग बली के भक्त के जिमतकार का कमाल है नमस्कार सरदर्द है सारा अपने बजे बारा हमने तो यह माना कि तु है बाप हमारा अब अब क्या हुआ क्यों है रोता हुआ हम तुझे जान गए तु है पहुचा हुआ काहे तु शोर करें रे बचुए